कक्षा12 हिंदी में बच्चों आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे थे प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत जी के द्वारा लिखे गए नौका विहार शीर्षक को। अभी तक कवि ने ये बताया कि नौका कैसे गंगा के बीच में जा रही है। अब यहाँ पर कवि नौका विहार के समय चांदनी रात में जो गंगा गंगा के किनारे का जो प्राकृतिक सौंदर्य है उसका ही मनमोहक वर्णन करते क्या कहते हैं, जब पहुंची चपला बीच धार, चपला मतलब नाव, जब हमारी नाव गंगा की बीच धारा में पहुंची, छिप गया चांदनी का कगार, कगार मतलब किनारा, तो चंद्रमा की चांदनी से प्रकाशित जो रेतीला किनारा है वह धीरे धीरे ओझल हो गया। यानी हमारी नाव गंगा की बीच धारा में जैसे जैसे पहुंचती गई वैसे वैसे किनारा हमसे दिखाई देना कम हो गया, ओझल हो गया। दो बाहों से दुरस तीर, धारा का कृश कोमल शरीर, आलिंगन करने को अधीर। और जो दोनों किनारे हैं वो ऐसा लगता है जैसे दो बाहें हैं, और जो गंगा की धारा के कृशकाय क्षीण कोमल शरीर को आलिंगन करने के लिए व्याकुल हो रहे हैं। अति दूर क्षितिज पर बिटप माल लगती भ्रू रेखा सी अराल, अराल मतलब टेढ़ी, और दूर क्षितिज पे जो वृक्षों की पंक्तियां दिखाई दे रही हैं वह ऐसी लगती हैं जैसे टेढ़ी भौहें हों। अपलक नभ नील नयन विशाल, किसके, जो अपलक आकाश, बिना पलक झपकाए आकाश, कैसा आकाश, जो नीला आकाश का जो नयन है, नीला आकाश जो धरती के सौंदर्य को देख रहा है, उस आकाश के विशाल नयनों की वह तिरछी भौहें हों। माँ के उर पर शिशुसा समीप सोया धारा में एक द्वीप, उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप। और जो गंगा की धारा के बीच में एक द्वीप है, द्वीप किसे कहते हैं, जो चारों तरफ पानी से घिरा हो, तो वह द्वीप ऐसा लगता है जो धारा को उल्टा कर दे रहा है, गंगा की धारा जिससे टकरा करके वापस लौट आ रही हैं, तो वह द्वीप ऐसा लगता है जैसे कोई छोटा सा बच्चा हो, शिशु हो और आपके माँ, अपने माँ के हृदय से चिपक करके सो रहा है। वह कौन विहग, क्या विकल कोक उड़ता हरने निज विरह शोक, छाया की कोकी को विलोक, विलोक मतलब देख करके। क्या कहते हैं कवि कि जो आकाश में उड़ता हुआ पक्षी दिखाई दे रहा वह पक्षी कौन है, कहीं वह चकवा पक्षी तो नहीं है जो कि अपनी चकवी पक्षी से अलग होकर के उसके विरह से दुखी है और अपनी ही छाया को, छाया की कोकी को विलोक, और अपनी ही छाया को चकवी का मान करके, चकवी समझ करके उड़ता हरने निज विरह शोक, वह अपने विरह वेदना को दूर करने के लिए उड़ता हुआ जा रहा है। तो यहाँ पे कवि जो गंगा में पड़ने वाले दोनों किनारों का प्रतिबिंब है और किस तरह से दोनों किनारे ओझल होते जा रहे हैं, किस तरह से आकाश में उड़ता हुआ पक्षी गंगा में प्रतिबिंबित हो रहा है, इस सब का बहुत ही सजीव चित्रण प्रस्तुत किया है। भाषा खड़ी बोली है, रूपक, उपमा, मानवीकरण और भ्रांतिमान अलंकार है, प्रसाद और माधुर्य गुण है। अब इसके आगे नौका कैसे चलती है और किस तरह का गंगा के अन गंगा के जल का दृश्य है, उसका ही वर्णन कवि कर रहे हैं। क्या कहते हैं? पतवार घुमा अब प्रतनु भार, नौका घूमी विपरीत धार, डाढ़ों के चल करतल प्रसार, भर भर मुक्ता फल फेन इस पार, बिखराती जल में तारहार। कवि क्या कह रहे हैं कि जो नाव गंगा में तैर रही है तो गंगा के जल में चंद्रमा और तारों का प्रतिबिंब जो झलक रहा है और जो नहरों की चंचलता के कारण नाचता हुआ दिखाई दे रहा है, उसी का वर्णन यहाँ पे कवि कर रहे हैं। कवि क्या कहते हैं? पतवार घुमा अब प्रतनुभार। प्रतनु मतलब अत्यंत क्षीण। पतवार को घुमा करके और गंगा के अथाह जल के बीच धारा में पहुँच करके हमारी नौका का भार क्या हो गया? अब प्रतनु भार अत्यंत कम हो गया। नौका घूमी विपरीत धार और तब हमने पतवार घुमा करके अपनी नौका को धारा के विपरीत दिशा में मोड़ दिया। डाँड़ों के चल करतल पसार, जो डाँड़े देखोगे कि एक बांस में चौड़ा सा चप्पू भी जिसको कहते हैं, तो क्या करें, डाँड़ों के चलने से चल करतल प्रसार, ऐसा लगता है जैसे वो हाथों को फैला, दोनों हथेलियां फैला करके वो चल रहे हैं और जिसे देख करके ऐसा लगता है भर भर मुक्ता फल फेन इस पार। जब गंगा में वो चप्पू चलता है तो जल में जो है क्या थोड़े थोड़े बुलबुले जैसे झाग जैसा हो रहा है। तो ही कवि कह रहे हैं कि जो झाग उठ रहा है चप्पू के चलाने से, तो ऐसा लगता है उसे देख करके मानो डांडे अपनी हथेलियां फैला करके उसमें अत्यधिक मात्रा में झाग रूपी मोतियों को भर रहे हैं। बिखराती जल में तार हार, जो तारों रूपी मोतियों के हार को तोड़ करके जल में बिखरा रहे हैं। चांदी के सांपों सी रलमल नाचती रश्मियाँ जल में चल, रेखाओं सी खिंच तरल सरल। और कभी क्या करें, पतवारों के चलने से जो शांत जल है उसमें लहरें उठ रही हैं और वो लहरें कैसी लग रही हैं, जैसे चांदी के सांप हैं और रलमल वो नाचते हुए क्या कर रहे हैं, आगे चल रहे हैं। लहरों के कारण लहरों की लतिकाओं में खिल सौ सौ शशि सौ सौ उठ झिलमिल, फूले फैले फूले जल में फेनिल। और जब वह चप्पू चल रहा है तो उसके कारण लहरें अत्यंत चंचल हो गई हैं। उस चंचल जल में चंद्रमा की जो किरणें पड़ रही हैं तो ऐसी नाचती प्रतीत होती हैं मानो उस तरल जल में अनगिनत सीधी रेखाएं खिंच गई हैं।
और कभी क्या कहते हैं, उन लहरों और झागों से झिलमिलाता चंद्रमा सौ सौ चंद्रमा बन करके, और उडगुन मतलब तारे, और एक एक तारे सौ सौ तारे बन करके सुशोभित हो रहे हैं। उन्हें देख करके ऐसा लगता है मानो लहरों रूपी बेल फल फूल उठे हैं। अब उथला सरिता का प्रवाह लग्गी से ले ले सहज था, हम बढ़े घाट को सहोत्साह। कभी क्या करें, धीरे धीरे हमारी नाव गंगा की धारा के बीच से निकल करके किनारे स्थित घाट की ओर चल पड़ती है और धीरे धीरे जब घाट की तरफ आती है, किनारे की तरफ आती है, तो पानी का स्तर जो है थोड़ा कम होता जाता है, गंगा का जल जो है उथला होता जाता है और जल जो है कम गहराई है। तब हम लग्गी, लग्गी क्या कहते हैं, बांस एक लंबा सा होता है जिसे वो पानी का अनुमान लगाते हैं। तो कभी क्या करें, तब हम लग्गी से पानी की गहराई का अनुमान लगाते हुए उत्साह और आनंद के साथ घाट की ओर बढ़ने लगे। अब यहाँ पे आकाश में एक चंद्रमा सौ सौ चंद्रमा दिखाई दे रहा है। इसका वर्णन कवि ने सौ सौ शशि और सौ सौ उडगुण कह के किया है। भाषा खड़ी बोली है। रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण अलंकार है और प्रसाद गुण है। इसके आगे हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।